अस्सलाम वालेकुम माय यूट्यूब फ्रेंड्स, कैसे हैं आप सब? आई होप आप सब ठीक होंगे। आज मैं आपके लिए बहुत आसान ब्राउनीज़ की रेसिपी लेकर आई हूँ, जिसे बनाना बहुत ही आसान है। चलें हम बनाना स्टार्ट करते हैं। ब्राउनीज़ बनाने के लिए हमें जिन चीज़ों की ज़रूरत है, एक कप मैदा, half cup ice sugar, jam, cocoa powder, chocolate, one by three cup oil, नीम गर्म दूध, दो अंडे, one tablespoon baking powder, half tablespoon baking soda, one pinch salt और हाफ़ टी स्पून वनीला एसेंस। सबसे पहले हम एक बॉल लेंगे और मैदा डालेंगे, आइस शुगर डालेंगे, कोको पाउडर डालेंगे और इन सब चीज़ों को अच्छी तरह मिक्स करेंगे ताकि कोई लम्स वगैरह ना रह जाए। अब इसमें हम बेकिंग पाउडर डालेंगे, बेकिंग सोडा डालेंगे और मिक्स करेंगे। अब इसे उठा के एक साइड पे रख देंगे हम। अब हम एक और बॉल लेंगे और उसमें अंडे तोड़ के डालेंगे, वनीला एसेंस डालेंगे, नमक डालेंगे और बीटर की मदद से दो मिनट अच्छी तरह बीट करेंगे। अब इसमें हम ऑयल डालेंगे और नीम गर्म दूध डालेंगे और थर्टी सेकंड के लिए हम दोबारा से इसे बीट करेंगे। अब लिक्विड को हम मैदे में डालेंगे और अच्छी तरह मिक्स करेंगे। अब आप चॉकलेट लें, डालें और हल्के हाथ से मिक्स करें। मिक्सचर यहाँ पे हमारा तैयार हो चुका है। आप एक कंटेनर लें और ऑयल से उसे ग्रीस करें। दो चम्मच मैदा लें और अंदर अच्छे से फैला लें और जो एक्स्ट्रा हो उसे बाहर निकाल लें। अब मिक्सचर को कंटेनर में डालें, दो तीन दफ़ा टैप टैप करें और कुछ चॉकलेट ऊपर डाल दें। मैंने यहाँ पर ऐसे ही चॉकलेट डाली थी, लेकिन आप एक चम्मच मैदे में चॉकलेट को मिक्स करें और उसके बाद डालें। इससे ये होगा कि आपकी चॉकलेट नीचे नहीं बैठेगी, बॉटम में ऊपर ही रहेगी।
अब इसे उठा के माइक्रोवेव में रख दें और पाँच मिनट का टाइम लगा दें। पाँच मिनट हो चुके हैं, अब हम इसे खोलेंगे। माशाल्लाह से केक हमारा अच्छा सा बेक हो चुका है। अब हम नाइफ़ की मदद से इसे चेक करेंगे। केक बिल्कुल परफेक्ट बेक हुआ है। अब इसे ठंडा होने के लिए छोड़ देंगे। केक हमारा ठंडा हो चुका है। अब हम नाइफ़ की मदद से इसको साइड से अलग कर लेंगे और एक दूसरी प्लेट में इसे हम निकाल लेंगे। मैंने जो चॉकलेट डाली थी वो सारी बॉटम में आ गई है, जैसे कि आपको नज़र आ रहा है। इसीलिए मैंने आपको बोला था कि आप एक चम्मच मैदे में चॉकलेट को मिक्स करें और उसके बाद डालें। इससे ये होगा कि आपकी जो चॉकलेट होगी वो बॉटम में नहीं बैठेगी, वो दरमियान में ही रहेगी। चलें कोई बात नहीं। अब इसे हम दो हिस्सों में काट लेंगे। एक हिस्से को उठा के हम साइड पे रख लेंगे। अब इसके ऊपर आप कोई भी जैम लगा लें अपनी पसंद का, या फिर आप चॉकलेट भी लगा सकते हैं मेल्ट करके। अब सारे के ऊपर फैला लें। अब दूसरे हिस्से को उठा के ऊपर रख दें। अब नाइफ़ की मदद से इसके पीसेस कर लें। माशाल्लाह से हमारी ब्राउनीज़ तैयार हो चुकी हैं। आप इसे ज़रूर ट्राई कीजिएगा। अगर आपको मेरी वीडियो अच्छी लगी है तो वीडियो को लाइक करें और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को प्रेस करना ना भूलिएगा। इससे मेरी हर न्यू आने वाली वीडियो को आप सबसे पहले वॉच कर सकेंगे। दुआओं में याद रखिएगा। अल्लाह हाफिज़।